हेलो बच्चों, I am Rashmi your MathsTeacher। अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ पसंद आ रहा है, समझ में आ रहा है, तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो exercise 6.5 Question number 8 देखो यहाँ क्या कह रहा है, at what points in the interval 0 to pi, x कहाँ बिलोंग कर रहा है आपका, 0 से लेकर के 2 पाई तक। तो 0 से 2 पाई आपका यहाँ कितना होता है, इस तरह से, ये आपका 0, ये आपका पाई बाय 2, ये आपका पाई, ये 3 पाई बाय 2 और ये आपका 2 पाई, यानी कि पूरा एक राउंड आपको यहाँ पे लगाना पड़ रहा है। तो ये कह रहा है कि आपका x जो है वो इस इंटरवल में बिलोंग कर रहा है। Does the function sine 2x attain its maximum value. तो आप हमें यहाँ पे निकाल के बताओ कि इस पूरे इंटरवल में साइन 2x कहाँ पर मैक्सिमम वैल्यू अटेंड करेगा, इस क्वाड्रेंट में, इस क्वाड्रेंट में, इस क्वाड्रेंट में, इस क्वाड्रेंट में कहाँ पर वो मैक्सिमम वैल्यूज को अटेंड करेगा। एक से ज्यादा भी मैक्सिमम वैल्यूज यहाँ पे क्या हो सकती है हमारी, क्यों हो सकती है, क्योंकि एंगल की जब हम बात करते हैं तो बहुत सारे एंगल पे साइन की सेम वैल्यूज होती है, होती है ना। तो जैसे साइन 0 पे 0, साइन पाई भी आपका कितना होता है 0, तो इस वजह से। तो अब आपको वही इंटरवल दिया हुआ है, तो हम वही जो एब्सोल्यूट मैक्सिमम मिनिमम निकालते थे ना, उस वाले इंटरवल, उस वाले मेथड से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। जब भी क्लोज इंटरवल दिया आप समझ लो हमें उसी मेथड से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे लिखो एफ एक्स कितना है, तो एफ एक्स आपका साइन टू एक्स है। तो सबसे पहले हमें वही क्रिटिकल पॉइंट्स निकालने पड़ेंगे। तो क्रिटिकल पॉइंट्स निकालने के लिए डिफ्रेंशिएट करो, तो f dash x equal to कितना हो गया, साइन का डिफ्रेंशिएशन कितना होता है कॉस, तो ये आपका कॉस टू एक्स हो गया, ठीक है। अब टू एक्स का भी करना पड़ेगा, तो d by d x of x one होता है, तो टू यहां से आ गया, तो ये टू हो गया। अब क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए इसको जीरो के इक्वल रखो, put f dash x equal to zero, तो यानी two cos two x equal to zero, तो टू इधर चला गया जीरो में, जीरो बाई टू जीरो हो गया, तो cos two x equal to zero हो गया। अब कॉस जीरो क्या होता है, तो कॉस पाई बाय टू होता है, cos two x equal to cos pi by two होता है। तो जैसे अभी हमने पहले क्वेश्चन किया था कि जब हमें एक्स कहाँ दिया होता, एक्स हमें जीरो टू पाई के बीच में दिया होता, जीरो टू पाई में दिया होता ना, तो अब अगर सेम यहाँ पे भी हमें जीरो टू पाई इंटरवल दिया हुआ होता यहाँ से यहाँ तक में, तो हम सीधा यहाँ पे कंपेयर कर लेते, भाई इधर भी कॉस है इधर भी कॉस है, तो two x equal to pi by two हो जाता और x equal to pi by यहाँ पर फोर हो जाता है। हम यहाँ पे सिंपली ऐसे कर लेते। लेकिन अब हमारे इसमें क्या आ रहे, चारों क्वाड्रेंट आ रहे, तो आपको वो सारे पॉइंट्स निकालने पड़ेंगे जो कि इस इंटरवल के अंदर यहाँ पर है। तो सिर्फ एक से यहाँ पे काम नहीं चलेगा, हमें और भी पॉइंट्स यहाँ पे देखने पड़ेंगे। तो हमने क्लास 11 के अंदर आ, हमारा जो चैप्टर था ट्रिग्नोमेट्री का, वहां हमने एक मेथड पढ़ा था। क्या पढ़ा था कि if cos x equal to general value जो हम निकालते हैं, जिससे हम सारे एंगल बता सकते हैं कि अगर आपका cos x equal to cos y है तो जनरल टर्म आपकी यहाँ पर क्या होती, then सिर्फ आप याद रख लो cos x equal to cos y था तो क्या था, साइन, मैं आपको बताती हूँ। देखो ये 11 की बुक है, पेज नंबर 84 पे आप देखना, ये देखो ये जनरल सोल्यूशंस निकलते हैं, इससे हम सारे एंगल्स निकाल सकते हैं। Sine x equal to sine y तो एक्स इस यहाँ आएगा n pi plus minus one की power n y. Cos x equal to cos y है तो x equal to two n pi plus minus y होगा, और tan x equal to tan y है तो x equal to n pi plus y होगा। तो ये आपका जनरल सोल्यूशन है जिससे हम सारे एंगल्स को निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेगा, देन जनरल सोल्यूशन क्या होगा आपका, x equal to two n pi plus minus y हो जाएगा, ये हमारा वैल्यू होगा। तो यहाँ पे देखो ये कॉस इक्वल टू कॉस दिख रहा है ना, तो x यहाँ आएगा और y यहाँ आएगा। तो x यहाँ पे आपका कितना है, तो x यहाँ पे हमारा है टू एक्स, तो two x equal to two n pi plus minus y की जगह पे क्या हो जाएगा आपका पाई बाय टू हो जाएगा। तो यहाँ से हमें सारे एंगल मिलेंगे जो कि इस इंटरवल में होंगे। तो हम देखते हैं इस इंटरवल इसमें हमें कौन कौन से एंगल मिलते हैं। तो आप वैल्यू पुट करो, पहले हम एक्स टू को इधर ले आते हैं, तो x equal to two by two हो गया, यहाँ से एन पाई बच गया और प्लस माइनस टू यहाँ मल्टीप्लाई हो गया, तो ये आपका पाई बाय कितना हो गया, फोर हो गया। ये हमने यहाँ से निकाल लिया। अब आप इसमें n equal to one two three put करोगे तो आपको आगे की वैल्यू मिल जाएगी। तो हम यहीं पे साइड में निकाल दें क्योंकि आगे बहुत हमें अभी जगह चाहिए सॉल्व करने के लिए। तो व्हेन आपका यहाँ पर when n equal to zero, जब n equal to zero तो x कितना हो जाएगा, पाई बाय फोर। नेगेटिव को हम यहाँ पे नहीं लेंगे क्योंकि नेगेटिव हमारा इस इंटरवल में नहीं आएगा। तो ये हम यहाँ पे क्या ले लेंगे, तो n equal to zero तो x इक्वल टू आपका कितना आ गया, पाई बाय फोर आ गया। फिर नेक्स्ट आप यहाँ पे देखो when n equal to one है, तो जब n इक्वल टू वन है तो x इक्वल टू कितना हो जाएगा, x इक्वल टू आपका हो जाएगा pi plus pi by four, pi plus pi by four होगा, एंड x इक्वल टू कितना हो जाएगा, pi minus pi by four हो जाएगा। ये दोनों वैल्यू हो जाएगी। तो pi plus pi by four, LCM ले लो, फोर पाई प्लस पाई, तो ये आपका फाइव पाई बाय फोर हो गया, और यहाँ x equal to four pi minus pi, तो ये आपका थ्री पाई बाय फोर हो गया। ठीक है, अभी n इक्वल टू ये सारे इसी इंटरवल में, पाई बाय फोर आपका यहाँ पर है, ये फाइव पाई बाय फोर, तो ये आपका फोर्टी फाइव हो गया, फोर्टी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो ये भी हमारा जीरो टू टू पाई मतलब क्या हुआ, जीरो से लेकर के थ्री सिक्सटी के बीच में जो एंगल आ रहे हैं हमें वही लेने हैं। ठीक है, तो ये हो गया, ये भी छोटा है हमारा, ये भी छोटा है। चलो अब नेक्स्ट आप यहाँ पे लो, व्हेन एन इक्वल टू आप टू ले लो, तो ये आपका कितना हो जाएगा यहाँ पे x इक्वल टू एन की जगह टू रखो, two pi plus minus, sorry पहले प्लस ले लेते हैं ना, two pi plus pi by four, and यहाँ पे क्या हो जाएगा x equal to two pi minus pi by four. तो जब आप इसको लोगे तो ये फोर टू ज़ा एट पाई और ये आपका कितना हो जाएगा नाइन पाई बाय फोर। तो ये नाइन पाई बाय फोर आपका क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन है टू पाई से, ये टू पाई से बड़ा हो जाएगा, तो इसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, नहीं लेंगे, है ना, हमें सिर्फ उस इंटरवल की वैल्यू ही लेनी है। तो ये हमने यहाँ पे लिख दिया।
और यहाँ सॉल्व करो, फोर टू ज़ा एट, एट पाई में से आपका एक और पाई चला गया तो ये कितना बच गया आपका सेवन पाई बाय फोर। तो यहाँ से हमें मिला x equal to seven pi by four. तो ये भी हमारा टू पाई से छोटा है, ये सारे जो हैं वो आपके टू पाई से क्या है छोटे, हमें सारे वही वैल्यू लेनी है जो जीरो से टू पाई के बीच में आती हो। तो बस आगे अगर आप थ्री लोगे तो और ये बड़ा हो जाएगा। तो ये हमें यहाँ से कितने क्रिटिकल पॉइंट्स मिले, तो हमें यहाँ से चार क्रिटिकल, एक दो तीन चार मिले, और दो कौन है, दो हमारे ये है, क्योंकि हमें इनको भी तो देखना होता है। तो हमें इन सब के ऊपर क्या करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हमारे क्रिटिकल पॉइंट आए हैं चार, दो हमारे इंटरवल, तो हमें टोटल वन टू थ्री फोर फाइव six सब के ऊपर हमें चेक करना है, और यहाँ से हमें आगे इसी तरह के क्वेश्चंस मिलेंगे थोड़े से लेंदी। चलो अब चेक करते हैं वन बाय वन। तो सबसे पहले हम चेक करते हैं एट जीरो पे, तो एक्स इक्वल टू हमारा क्या है जीरो। तो देखो एफ ऑफ जीरो कितना हो जाएगा, एफ ऑफ जीरो यानी साइन टू इंटू जीरो, तो ये आपका कितना हो गया साइन जीरो हो गया, और साइन जीरो क्या होता है जीरो होता है। फिर पाई बाय फोर पे चेक करें, x equal to pi by four, तो f of pi by four हो गया, तो ये कितना हो गया sine two into pi by four हो गया। तो यस, तो टू से आपका फोर कैंसिल हो गया टू टाइम, तो यानी कि ये कितना हो गया साइन पाई बाय टू हो गया। तो साइन पाई बाय टू कितना होता है तो वन होता है। फिर आप नेक्स्ट यहाँ पे चेक करोगे x equal to five pi by four पे चेक करो, तो f pi five pi by four, तो ये आपका कितना हो गया sine two into five pi by four हो गया। तो ये टू से ये कैंसिल हो गया, नीचे कितना आ गया टू आ गया, तो फाइव पाई बाय टू आ गया। तो फाइव पाई बाय टू को हम सीधे से नहीं सॉल्व कर सकते ना, क्यों नहीं सॉल्व कर सकते, यहाँ देखो ये फाइव पाई कितना होता है वन एटी बाय टू हो गया, यानी कि नाइन्टी हो गया, पाई बाय टू नाइन्टी हो गया, तो ये नाइन्टी हो गया, तो ये कितना हो गया फोर फिफ्टी हो गया, ठीक है। तो ये तो हम सीधे से निकाल नहीं सकते, तो आपको हमेशा जिसका भी एंगल निकालना है वो अगर आपको नहीं समझ में आ रहा उसको नंबर में चेंज कर दो। तो ये आपका कितना हो रहा है एक्चुअल में फोर फिफ्टी हो रहा है। हम check five pi by four पे कर रहे हैं जो कि हमारा जीरो से टू पाई के बीच में ही आता है, बट ये साइन टू पाई है इसीलिए आपका फोर फिफ्टी हो गया। कंफ्यूज मत होना कि मैम ये तो टू पाई से बाहर निकल गया, हम यहाँ पे इस पे क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि हमारा एक्स ये है, ये एक्स जो है वो हमारा इस इंटरवल में आ रहा है, लेकिन ये तो हम जो सॉल्व कर रहे हैं वो नहीं आ रहा, तब भी कोई बात नहीं, हमारा एक्स उस इंटरवल में आना चाहिए। तो फोर फिफ्टी यहाँ पे कितना हो जाएगा, तो फोर फिफ्टी यहाँ पे हो जाएगा थ्री सिक्सटी प्लस नाइन्टी हो जाएगा। आप नंबर बना लो, तो थ्री सिक्सटी प्लस नाइन्टी यानी कि कितना हो गया साइन आपका टू पाई प्लस नाइन्टी हो गया। तो अब आप ये हमने इसीलिए चेंज करा, सीधा हम वैल्यू नहीं निकाल सकते। तो आप देखो टू पाई प्लस नाइन्टी क्या होगा, यहाँ से चला ये two pi, two pi plus ninety कौन सा आ रहा है फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ रहा है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपका साइन पॉजिटिव रहता है, तो ये आपका यहाँ पर साइन नाइन्टी डिग्री ही हो गया। तो साइन नाइन्टी की वैल्यू अभी हमने निकाली थी वन आ गई। इस तरह से आपको सॉल्व करना है, ठीक है। फिर ये आपका फाइव पाई बाय फोर हो गया। अब उसके बाद हम निकालते हैं x equal to three pi by four पे, तो f three pi by four, तो यहाँ पे वैल्यू रखो sine two into three pi by four, तो टू से ही कैंसिल कर दो, टू टाइम हो गया, तो ये देखो 270 हो रहा है, pi by two ninety, ninety into thirty two seventy हो रहा है। तो ये आपका sine three pi by two हो गया। तो 270 हो रहा है, तो अब इसको आप यहाँ पे कैसे लिखोगे, तो हम इसको यहाँ पे लिख देंगे 270 ना, तो 180 प्लस 90 270 होता है, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं साइन 180 प्लस 90 हो गया। तो अब देखो ये पाई प्लस कितना हो गया, pi by two, pi plus pi by two कौन से क्वाड्रेंट में आ रहा है, इस वाले में, वन टू थ्री वाले में, है ना। पाई प्लस यानी इधर आएंगे, इस क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है आपका, नेगेटिव होता है। तो यहाँ पे कितना आएगा, माइनस का साइन 90 डिग्री, माइनस का साइन 90 यानी माइनस का वन आ जाएगा। तो अभी हमने चार वैल्यू निकाल चुकी, अब seven pi by four, x equal to seven pi by four पे निकालते हैं। तो f seven pi by four, तो ये कितना हो जाएगा, sine two into seven pi by four हो गया। टू से कैंसिल हो गया टू टाइम, तो पाई बाय टू नाइनटी और नाइनटी इंटू सेवन कर दो तो फिफ्टी फोर, फाइव फोर्टी हो गया। ये, ये आपका कितना हो गया, फाइव फोर्टी हो गया। तो ये हम फाइव फोर्टी को देखो क्या करोगे, टू पाई प्लस समथिंग कुछ करना पड़ेगा, नहीं थ्री पाई समथिंग करना पड़ेगा। तो ये आपका सेवन पाई बाय टू आ गया। तो ये हमारा कितना आ रहा है अभी, फाइव फोर्टी आ रहा है, देखो यहाँ पे फाइव फोर्टी आ रहा है। तो ये आपका कितना हो गया, one eighty, one eighty, one eighty, three time कर देते हैं, एक सेकेंड। ये आपका नाइन्टी है ना, ninety into seven six thirty आएगा, फाइव फोर्टी नहीं आएगा। ये कितना आएगा आपका, सिक्स थर्टी आएगा। तो सिक्स थर्टी आएगा तो आप इसको थ्री पाई, थ्री पाई यानी फाइव फोर्टी हो गया। तो फाइव फोर्टी और ये सिक्सटी प्लस थर्टी यानी फाइव फोर्टी प्लस नाइन्टी हो गया। तो इस तरह से आप इसको नंबर में कैलकुलेट करना है। तो फाइव फोर्टी होता है थ्री पाई और ये होता है पाई बाय टू। तो हम इसको यहाँ पे क्या लिखेंगे, sine three pi plus pi by two हो गया। तो थ्री पाई कितना हुआ, देखो ये वन पाई, ये टू पाई और ये थ्री पाई। तो three pi plus pi by two यानी फिर से आपका थर्ड क्वाड्रेंट में आया, यानी कि माइनस का साइन पाई बाय टू हो गया। तो इक्वल टू माइनस का, अच्छा मैंने नाइन्टी लिख दिया, यहाँ पाई बाय टू कर देना, माइनस का साइन पाई बाय टू, तो ये भी माइनस का वन आ गया, ठीक है। अब लास्ट हमारा two pi, x equal to two pi पे निकालो एफ ऑफ टू पाई, यहाँ तो टू से मल्टीप्लाई होके ये क्या हो जाएगा, sine two into two pi, तो ये आपका कितना हो गया, साइन फोर पाई हो गया। और साइन फोर पाई तो घूम फिर के यहीं आना है। ये आपका देखो, ये आपने घूमा टू पाई और again two pi, two plus two four, यानी कि यहाँ पे तो वैल्यू आपकी जीरो आने वाली है, zero, two pi, four pi सबके लिए जीरो। तो ये आपकी कितनी वैल्यू हो गई, जीरो हो गई। अब आप यहाँ पे देखो कहाँ मिनिमम है, आ, हमें क्या निकालना था, एक मिनट रुको, क्वेश्चन के पास वापस जाते हैं। यहाँ पे हमें क्वेश्चन के अंदर मैक्सिमम वैल्यू निकालनी थी, तो बस अब इसमें से देख लो मैक्सिमम वैल्यू कहाँ है। तो मैक्सिमम वैल्यू कहाँ दिख रही है, एक यहाँ मिल रही है वन। तो देखो वन यहाँ पे पाई बाय फोर पे भी आ रहा है और फाइव पाई बाय फोर पे भी आ रहा है। तो ये दोनों वैल्यू आपकी क्या हो गई, मैक्सिमम वैल्यू हो गई। साइन की वैल्यू वैसे भी प्लस वन से माइनस वन के बीच में ही जाती है। तो आपको वन यहाँ पे दो बार मिल रहा है, कहाँ मिल रहा है, x equal to pi by four पे, x equal to five pi by four पे। तो क्या आप लिखोगे, hence maximum value of f x is one, और कहाँ मिल रही है, तो pi by four five pi by four पे मिल रही है। आपको सिर्फ मैक्सिमम वैल्यू निकाल के बतानी थी, तो वो आपकी यहाँ पे वन आ रही। बिना क्वेश्चन के भी हम बता सकते थे क्योंकि साइन की वैल्यू वन से माइनस वन के बीच में ही आती है।
तो जैसा क्वेश्चन में पूछा है वैसा लिख दो। Hence maximum value of f x is one, और कहाँ पे मिल रही है, at x equal to pi by four and five pi by four. I hope आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया। नोट्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, वहां से आप नोट्स को फ्री में डाउनलोड कर लेना। Thank you.